उत्तरा खंड के हरिद्वार में गंगा उफान पर है भारी बारिश के चलते गंगा नदी का जलस्तर अचानक बढ़ गया बाढ़ हाने से गाड़ियां कागज की कश्टियों की तरह नदी में बहने लगी हरिद्वार के खरखरी की सूखी नदी पर खड़ी गाड़ियां गंगा नदी में बह गई बताया जारा है कि करीब आधा दर्जन गाड़ियां गंगा में बह गई है वहीं उत्तरी हरिद्वार में जल भराव के चलते लोगों के घरों में पानी घुज गया है उत्तराखंड में मानसून का अलड जारी कर दिया गया है जानकारी के मुताबिक उत्तराखंड में 27 जून को मानसून ने दस्तक दे दी है और अब यह पूरे प्रदेश को कवर कर चुका है रविवार से 4 जुलाई तक भारी बारिश की संभावना है वहीं पिथोरागड और बागेश्वर में 4 जुलाई तक भारी बारिश की संभावना है जब कि इस हफ्ते उत्तराखंड के अन्य अलग-अलग इलाकों में हलकी से मध्यम बारिश हो साथ लोगों को सूचित किया जाता है कि बरसात की नदी का जल इस्तर बढ़ गया है इसलिए जल इस्तर से दूर रहे और नदी के किनारे से दूर रहे नहाते समय ध्यान रखे पानी का बाहाव कभी भी तेज हो सकता है इसलिए समय सयम बरते और नहाने में जो है नदी के अंदर ना घुसे आपको दुबारा से बताए जा रहा है बर्चाट का पानी का बहुत तेज है और जल इसतर अचानक बढ़ जा रहा है इसलिए नहाते समय सुरक्चित नाये और सुरक्चित अपने घर पहुचे गर्ध्री नायाभ लाये और को दु़ सुरक्ट अवचे यह को लोना को तो खिए यह के वक्रणा अवर्चानक को तो भी आए आए हैं अट्या को पहा है हैं जिस आए पुले ने आतिक में बैगों भी लिए रिडा ताव एंचो तटी आ सकती है अ देश में से कोई शीषा तोड़ के निकला है इस गारी में से पीछे का शीषा तोड़ के निकला है अ अ अ आ ऐस आ अ नहीं के आपई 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 शुए और